किसना को अनमानोश अब आप ही बताईए भोला जी जब मैंने दुर्मुक जी को दो महीने पहले दस बोरी अनाज दे दिया है तो मुझे उसके पूरे पैसे मिलने चाहिए या नहीं मगर उसमें से एक पूरी अनाज को कीड़ लगए है भोला वो अनाज दो महीने तुमारे पास था उसमें कीड़े लग गए वो तुमारी गलटी है दुर्मुक तुम्हें हरिया को पूरे पैसे देने होंगे मगर मैं कह रहा था कि मैं आनन्जनगरी में कभी कोई गलत चीज नहीं होने दूगा तुम अभी इसी वक्त हरिया को उसके पैसे दे दो बोला जी जाए हो बोला जी जाए हो ये तुमने ठीक नहीं क्या बोला अब मैं तुम्हें ज्याता दिन प्रथान बने रहने नहीं दूँगा अब मैं प्रथान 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 आनंद नगरी में आया था उसकी बड़ी बड़ी डरावनी आखे थी हाँ हाँ मेरी बिली भी रात बर चीक रही थी मुझे पता है ये किस ने किया कल रात घर लोगते मुझे देर हो गई थी तब मैंने एक दानों को देखा था हाँ मैंने भी देखा है उसे उसका शरीर पत्व से भरा था और कदमे वो बहुत ही बड़ा था जैसे कोई वनमानुष हाँ वनमानुष ये नई मुसीबत कहां से आ गई चलो चलो हमें तुरंत ये बात भोला जी को बतानी चाहिए हाँ हाँ चलो वनमानुष अब ये क्या मुसीबत है हाँ बाबा कह रहे थे तीन रातों से कोई अजीब दानव जैसा प्राणी आकर गाउं में सब कुछ तहस्नेस कर रहा है हाँ वो रात को आकर जानवरों को ले जाता है और फिर वनमें उन्हें खाता है इस वनमानुष की बजा से आनन नगरी में अब लोगों को सुरक्षित महसूस नहीं होता सबके घर से कुछ ना कुछ चोरी हुआ है किसना मैंने काव में कई लोगों की बाते सुनी सब लोग उस वनमानुष से डरे हुए है कहते हैं वो बहुत ही विशाल है उसके बड़े बड़े ताथ हैं और उसके बदद पे बत्ते हैं हमें इस वनमानुष को पकारना चाहिए एक काम करते हैं दोस्तों इधर आओ चलो आज रात को हम गाओं में पहरा देते हैं बज गए घंटी और अगर उसने हमें भी खा लिया तो तर्ना बन करो सुथी हमें आनन नगरी के लिए ये करना ही होगा तो फिर तय हो गया आज रात हम सब चिपकर पहरा देंगे इस वनमानुष को पकड़ने के लिए हाँ हाँ बिलकुल आप तो उस वनमानुष के खायर नहीं ये ये अब मैं कहां छुपू को देखो उस टूकरी के अंतर छुप जाओ सुथी सब तयार होना दोस्तो अच्छुट इस ये उस थाहुब बस्ता लाहुट थाहुब थाहुब और नहुब झाल प्रयुब वटें रफटो, हैụ। में अजय है वजय है? वटें की वटें वटें अई मेरी स्वीट! वोरो कतर हो रहा है! अरे! ये तो इंसानमाली आवाज मिमोर रहा है! जैसा मैंने सोचा था, वैसा ही हुआ! ये कोई दानव की आवाज नहीं है! इसने किसी तरह की पोशात पहन रखी है! लेकिन है तो इंसान ही! कौन हो तुम? और क्यों इस तरह लोगों को डरा रहे हो? मैं नहीं पता सकता! वो मुझे बहुत मारेंगे! किसना इसका नकाब उतार देते हैं? पता भी तो चले ये आखिर है कौन? ये तो मनसुक है! क्यों मनसुक? बहुत मजे ले रहे थे ना तुम लोगो ड़ा की? कब हो तो अब मैं तुम्हे सबग सिखा दू? शान्त भाईया! मनसुक, कौन करवा रहा है तुम से ये सब? दुर्मुक भाई ने कहा था कि इस बनमानुस से अगर गाउ में आशान्ती होगी तो वो मुझे बहुत पैसे देंगे! अब क्या करेंगे किसना? हमें असली मुझरिम को पकड़ना होगा! मेरे पास एक तरकीब है! जो हम कहें वैसा ही करो! वरना तुम्हें भोला जी के पास ले जाना पड़ेगा! कैसा लग रहा हूँ मैं? बहुत दरावना! हम भी तयार हो जाते हैं! चलो किसना, अब दुर्मुक चाजा को सबग सिखाते हैं! बदमानोश! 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 मालेक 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 मुझ पर एक सचमुच के मनमानुष ने हमला किया मालेक अरे यही है बाव इसके और साथे भी यह उटेखो पीछे बागो अरे बागो मुझा अरे बागो बागो पर से ल़घके लोगेश्यों अध्यों के लिए्यों में अध्यों कर दो अध्यों कि मुड़ा जो थाँ मुड़ीयु कि अध्यों कि अुआ है हुई हाँ हुई हाँ हाँ अभय हुई हाँ हुई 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 फोला दर्वाता खुलो, फोला दर्वाता खुलो ये इस वक्त को ना गया फोला दर्वाता खुलो हमें बचा लीजे बोला जी ये बन मानुशा में था जाएगा तुर्मुख भाई, शायद ये हमसे नाराज है कि हमने इनका गलत इस्नमाल किया अब भोला जी को सब सच सच बता दीजिए, वरना ये वन मानुशा आज हमने नहीं छोड़ने वारा बोला, इस मंसुख को मैंने ही पैसे दिये थे, वरन मानुश बनकर गाओ के लोगों को दराने के लिए क्यों किया तुमने ऐसा? वो, मैंने सोचा कि वरन मानुश के दर से गाओ के लोग असंतुष्ट हो जाएंगे और तुछे प्रमुक्ने पद से हटा कर मुझे नियुक्त करेंगे अब मुझे बाफ कर दीजिए और इस दानाव से बचाहिए मुझे पिसा अब मुझे दर्मुक्चाचा सौसोनार की एक लोहार की भुला जी पकड़ लीजे दर्मुक्चाचा को इन्होंने गाओं के लोगों को बहुत परिशानी किया है और दड़ाया भी है पासा उल्टा पड़ा तो कैसा लगा? क्या? तो ये तुम हो किसना? अप तेलता हू तुम्हे इतनी जल्दी भी क्या है दुर्मुक्च? चलो दुर्मुक्च अब इसके बाद तुम कभी भी آनदिग्री के लोगों को परिशान नहीं करोगे अब मुझा बाब करतीज है पुरादी डरा के सबक सिखाया ऐसा कि भूल गया वो वर मानुष कैसा जैसे को मिला तैसा अब आनद नगरी में डर कैसा किसना और धगराज अलो फ्ली रंजयन बालक तेरी मस्तच की रेखाएं बता रही है कि आज सुधे बड़ा लाभ होने वाला है अब जाब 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 मैं तुम्हे कुछ नंगे वाला हम लेने देने नहीं आये हैं बालक कोई भस्तूला मैं उसे दुगना कर दूंगा तुम क्या सच में कोई भी चीज दुगनी कर सकते हूं अभी चिखाता हूं लाओ अभी अपनी ये अंगुठी उतार कर दो अब अपनी आखें बंद कर लो मैं आख बंद करूं और तुम मेरी अंगुठी लेकर भाज जाओ कोई बात नहीं अपनी आखें बंद मत करो एक, दो, टी, चार है ये तो सच मुच एक की दू हो गई बालक और कुछ है जो दुगना करवाना है या मैं चलूं है काकर को मैं अभी आता मेरी मोहरे दुगनी करदो, करदो खली आखें रखोगे तो सिर्फ दो गुणा होगा आखें बंद करोगे तो जितना गुणा चाहोगे उतना गुणा होगा ये बात है तो चार गुणा करदो ठीक है एक, दो, तीन, चार नहीं, नहीं, रुखो, रुखो आत कुणा करतो ठीक है एक, रुखो, काका रुखो ये दे तास को ना करतो नहीं, नहीं, बार गुणा नहीं, इत तेरा पल्रा, प्रसु सोला ये पिताजी, कौनसा बहाना बोल रहें ठीक है एक, दो, ती चार, देखो मेरा चमक का काका काका आखे खोलू आप कहा गया वापी मेरी सोने की बारे मैं लुट रहा ये पहले जैसे चमकने लगेंगे ना बिलकुल नए जैसे बहेंग बस हाथ लग जाए मेरा लाए पिताजी, मुझे दीजिये मा मा तुम इस वक्त सो रही हो सोने देना बेटा मा सूरज ढ़ल रहा है शाम का समय है याशी तुम्हारे गहने कहा है मेरे गहनों की पोटली वो वो बुड़ी औरत कहा दी जो मेरे गहने साफ कर रही थी याशी वो बुड़ी औरत जरूर एक ठक थी हमें तुरंत भोला जी को खबर कर देनी चाहिए आनन दगरी में देन दहाडे इतनी चोरिया किसने ठका तुम सबको मुझे ठकने वाला एक वह आदमी था नहीं नहीं वो एक जबाल लड़का था भाई और मुझे ठकने वाली एक बुड़ी औरत थी मैं इन ठकों को छोड़ूंगा नहीं भाईया पहले पूरी बात तो सुन लो प्रधान जी उस औरत के दाइने हाथ की एक उंगली कटी थी हाहा, उस तुठे आदमी की थी एक उंगली कटी थी उस लड़के की भी एक उंगली कटी थी किसना? ऐसा लगता है चार उंगली वाला गिरोग आननड नग्रीमें आ गया है नहीं बलू भाया, ये किसी गिरोग का काम नहीं एक ही आदमी ने भेश बदलकर सबको ठगा है ये लड़का किसना तो बड़ा ही होश्यार है लेकिन मुझसे ज़ादा होश्यार नहीं क्योंकि मैं हूँ ठग राज और अलग है मेरा अंताज कंतो संग्राले में पुराने शाही खजानी की परदर्शनी है वो ठग वहाँ चोरी करने की कोशिश कर सकता है हमें संग्राले की सुरक्षा बढ़ानी होगी सुरक्षा के लिए हमने विशेश सैनिको को तैनात किया है वो चार उंगली वाला चोर यहां आएगा जरूर मैं हूँ ठग राज और अलग है मेरा अंताज मैं ठुक्षी में रंग बदल सकता हूँ और नकली उंगली भी लगा सकता हूँ जाब सुवासे सिर्फ लोगों की उंगलिया देख रहे हैं हम प्रदर्शनी भी देखेंगे या नहीं वो देखो प्रवेश द्वार भी बत हो रहा है लगता है इतनी कड़ी सुरक्षा देखकर वो ठग यहां आया ही नहीं अब हम मा की भेने वापस कैसे लाएंगे मेरा डंड़ा तोड़ दिया बल्लू इसे वापस जोड़ो क्या सोचने लगे किसना कहीं वो ठग नकली उंगली लगा कर सुरक्षा जाट से निकल तो नहीं गया जल्दी अंदर चलो यहां तो सब कुछ ठीक ठग है लगता है वो यहां नहीं आया नहीं राधिका वो ठग यहीं है किसना वो देखो पुराने शाही हत्यार जलो देखते हैं हाँ चलो सब ठीक तो है ना एक ड़म ठीक यह है आनंदनगरी के राजा वीरप्रदाप का उसला सोने और हीरे जवारातू से बना उनका यह मुकुट राजा वीरपुर्ताप और आनंदनगरी की शान पृती सुन्दर मुकुट है अब आगे चलते हैं अब आगे अब आगे अब आगे राजा बीर प्रताप का मुगोट घायम हो गया तुम लोग इस तरफ जाओ और तुम लोग उस तरफ रुक जाओ यह तो वही ठाग है विशेश त्यानिक के भेश में रुक को दो खाओ लुक जाओ लुक को यह चर देशेश सुनिए अभी कोई काले कप्ड पहने हुए दिखा क्या यहां पर नहीं भाई मैंने नहीं देखा आखर इतनी जल्दी वो कहां गया होगा क्या हुआ किसना वो ठग कहां गया बचकर जाएगा कहां किसना बल्लू भाईया तुम मेरा कुछ नहीं बिगार पाओगे किसना चले जाओ यहां से चोरों से बात मैं नहीं मेरा भूर्सा करता है तुम नहीं जानते मैं रूप बदलने में ही नहीं लड़ने में भी माहिर हूं तो फिर आओ मैदान में किसना बहुत ही बाहदू रहे है इसे चलसे मारना रहा किसना अब तुम कुछ नहीं कर सकते तुम्हारा समय खस पकड़ लो इस ठक को और डाल दो आरंद लगरी की जेल में आज ये मुकट तुम्हारे कारण ही चोरी होने से बच पाया है किसना मैं चाहता हूँ इसे वापस राजा वीर परताप के माथे पर तुम ही सचाओ किसना देखो राजा वीर परताप के तुम्हें आशुबाद भी दे दिया इसे वापस राजा वीर परताप के माथे परताप के अश्चाओ परताप के वीर बिली झाल झाल एंग तुम कब सुधरोगे चम्पू भॉंदू इस बिचारी बिली को क्यों परिशान कर रहे हो हम तो बस इसके साथ खेल रहे थे हां हम तो बस इसके साथ खेल रहे थे ए चम्पू भॉंदू जानवरों को सतला छोड़ दो वरना अच्छा नहीं होगा ठीक है गुसा क्यों होते हो तुम अपने घर जाओ अब ये दोनों तुम्हें नहीं डराएंगे काली बिल्ली ने काटा रास्ता अब मुसीबत से पढ़ेगा वास्ता बच गे है ना सुद्धी बच गई घंटी आज का तेर तो घर में ही गुजारना पड़ेगा पता नहीं कौन सी मुसीबत आ सुद्धी जल्दी चलो गुरुकल पांचने में देर हो जाएगी किसना शायद आज में गुरुकल नहीं जा सकता सुद्धी क्या हुआ बताओ तो वो वो उस काली बिली ने मेरा रास्ता काट लिया है आज मेरा दिन बहुत पुरा जाएगा सुद्धी वो बिल्ली खुद ही डरी हुई थी तुम्हें उससे क्यों डर लग रहा है चलो जल्दी अब अच्छा चलो चलो फिर से सिद्धी के साथ कुछ मजाग करते हैं हाँ काली बिल्ली वाली मुशीबत का मजाग हुआ हाई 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 यह तर्गी बच्छी रही भूंदू चलो जल्दी करते हैं गुरुकुल का वक्त हो रहा है रमे किष्णा और सुद्धी से पहले गुरुकुल पहुंचना है चम्पू आहाँ उस नास्ते से चलते हैं जल्दी पहुंचेंगे यह है सुद्धी की जगा वोंदू वो हम्रेशा किसना के पीछे ही बैठता है अधिक तो हो ना रादिका अधिक पर तुम गिरे कैसे पता नहीं काली पिली ने काटा रास्ता मुझी बच्य पड़ेगा वास्ता चलो सुद्धी बैठ जाओ गुरुजी आते ही होंगे तो बच्चों अपनी पुस्तक का तीसरा पाठ खोलो चलो क्या बात है सुद्धी गुरुजी मेरा बस्ता भट गया है शायद किताब रास्ते में गिर गई कोई बात नहीं सुद्धी तुम किसी और की पुस्तक से पढ़ सकते हो काली बली ने काटा रास्ता हम उसी बच्चे बढ़ेगा रास्ता तुम सब चलो मैं आता हूँ जल्दी आना सुद्धी काली बली ने काटा रास्ता हम उसी बच्चे बढ़ेगा वास्ता क्या हो असुद्धी तुम अकेले यहां क्या कर रहे हो परेशान लग रहे हो हां वो सुबा सुबा एक काली बली ने मेरा रास्ता काट लिया और आप मेरा दिन बहुत बुरा जा रहा है सुबा से सब गड़बर हो रही है वैसी तुम उट क्यों नहीं रहे हो तेखो ना मैं कितनी कोशिश कर रहा हूँ पर उठी नहीं पा रहा काली बली ने काटा रास्ता अम उसी बच्छे बढ़ेगा बास्ता जल मोंदू हम ही इसकी मदद कर देते हैं उठने में हां चम्पू ठीका नहीं नहीं चम्पू बोंदू छोड़ो मुझे हुआ है है हुआ है है हुआ है है और रहे जल मुझे लग रहा है कि चम्पू भूंदू जरूर सुद्धी को परेशान कर रहे हैं किसना किसना मैंने देखा मैंने देखा चम्पू और भूंदू सुद्धी को परेशान कर रहे हैं उसकी बैठने की जगे पर गूंद लगी हुई थी और उसकी बत्लू फट गई है और उसे लग रहा है कि ये सब उस बेचारी बिल्ली की वज़े से हुआ है इन चम्पू भूंदू को तो अब सबक सिखाना ही पड़ेगा देखो चम्पू भूंदू, सुद्धी को परिशान करना बंद कर दो हम कहां उसे परिशान कर रहे हैं हाँ, वो तो उस काली विल्ली की वज़े से बल्लू भाया, ये ऐसे नहीं सुध रहेंगे सुद्धी, चलो, खाना खाते हैं हाँ, बहुत भूग लग रही है नहीं दोस्तों, आज मैं अकेला ही खाना खाऊंगा मेरा दिन वैसे भी बुरा जाने वाला है मेरी वज़े से मैं किसी और को चोट नहीं पहुचाना चाहता लेकिन सुद्धी, तुम्हारे साथ जो भी हो रहा है वो चम्पू और भौंदू कर रहे है कोई काली बिली नहीं, टोटो ने खुद देखा है मेरे पास एक तरकीब है, चलो दोस्तों हमें चल्दी करना होगा किसना, चम्पू और भौंदू पस आते ही होंगे ये रहा चम्पू का बस्ता, अब आगा मजा बौंदू, हमारी तरकीब काम कर गई, वो देखो, चुद्धी कैसे अकेला खाना खा रहा है हाँ, चम्पू, चलो, अब हम भी थोड़ी पेट पुजा कर ले हाँ, चलो बौंदू, इस्मगडी को अटाओ मुझ पर से हाँ, हँ, हाँ, हाँ, हाँ Çा चर अब हाँ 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 बचाओ, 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 क्याओ, बचाओ, बचाओ, क्यों चम्पू बोंदू, मजा आया, सुद्धी के साथ जो किया, उसकी सजा कैसी लगी, सुद्धी, हमें माफ कर दू, आज सुबह से तुम्हारी साथ जो भी हो रहा है, उसके जिम्मेदार हमी है, हाँ, इ यह नहीं गोंद से तुम्हारे कपड़ी भी पाड़े, और कंचे डालकर तुम्हें गिराया, और तुम उस बेचारी काली बिल्ली को जिम्मेदार ठहराते रहे, इन्होंने मुझे बहुत परेशान किया है, और मैं उस बेचारी बिल्ली को दोशी ठहरा रहा था, जो चंपू तुम्हारे साथ जैसा मजाग नहीं करेंगे, हुँ, हुँ, हासुती, यह तो कितने प्यारी है, यह क्या किसी को मुझेबत बिगा दे नहीं हुँ, हासुती, यह काली बिल्ली का रास्ता काटना, और बिल खराब जाना, सब अंध विश्वास वाली बाते हैं, यह बिचारे जानवर हमें खोल तकलीफ लगी पहुचा सकते हैं, बिल खराब कहा किसना, किसना और फिश्वाल मेंगा, अनंद नगरी में पहली बार आने बाला है, एक पिशाल बंदर, आथिस से भी बड़ा बंदर, जैसा पहले किसी ने कभी नहीं देखा होगा, आए, बिलिए इस पिशाल बंदर से, आज शाम आनंद नगरी रंग मंदिर में, सुनो, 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 हाथी से भी बड़ा बंदर, मैंने तो पहले कभी नहीं सुना ऐसे बंदर के बारे में, हाँ, फिर तो बहुत ताकतवर होगा, और खाना भी खूब खाता होगा, मगर किसना, ऐसे प्रदर्शनी में जानवरों को रखना तो गलत बात है ना, हाँ राधिका, जानवरों को उनके अपनी घर में ही रहने देना चाहिए, मगर मैं चल के देखना चाहता हूँ, कि वहाँ क्या होने वाला है, आनन नगरी रंग मंदिर की देख भालतों दुर्मुक चाचा करते हैं न, उन्हें कहां से मिल गया ये विशाल बंदर, वो भी पता करना है, दुर्मुक चाचा, हाँ, हमारे बाबा, दूर देश से धून के लाए है उस विशाल बंदर को, और वो इतना बड़ा है, इतना कि बलू को युँई उठा के फेख सकता है, और सुन्ती को तो मच्छर की तरह मसल सकता है पजी कई घंटी मैं तो नहीं जाने वाला उस प्रदर्शनी में मैं वहाँ जरूर जाओंगा मुझे पता करना ही है और मैं भी हाँ और मैं भी तुम सब जा रहे हो तो मैं भी चलता हूँ हाँ, ये वीनवाँ आज आप सब मोत रिष्चे बेखोगे जुआनन नगरी में आज तक किसी ने नहीं देखा है मैं दूर देश से इस बंदर कुलाया हूँ सिर्फ आप सब के लिए तो आये मिलिये अपने विशाल दोस्त से दूर्मुख भाई भी कहां कहां से क्या क्या ले आते हैं हम सब के लिए अब देखिये क्या क्या कर्तब दिखाता है यह विशाल बंदर चलो इस विशाल बंदर है से हसा के दिखाओ है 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 हलो हस के दिखाओ है इस तरह से बंदी बनाना घलत है देखो ऐसे भुसा हो रहा है पेचारा अपस्ते हो या रही सब लोग जल्दी यहां से निकल जाएए इससे पहले कि कोई बड़ी मुसीबस आपडे कर्दान की यहां idea ऑपते इससे तरह मुष एप के अपडेक अरमाच वार है लगार भी है बुचचच एकाओ रट रल बुचचच बुचचचच बुचचचच एकाओ अब क्या होगा किस्ना यह तो बहुत ही नुक्सान कर रहा है एक बार मैं इससे बात कर पाऊँ फिर सब ठीक होगा किस्ना रादिका जल दे महाँ जाटा किस्ना रुक जाओ बच्छाओ बच्छाओ आगे आप तुमें कुछ नहीं होने दूगा बच्छाओ ए दूगो चोड़ा हमे पल्लु भाईया मैं बचाओगा तुमें स्विशालपत्र से कर दो च्रूर। सुन। कर दो बंच आओ कर दो हण श्राब करा दो ले तुम कर दो दो कत दो!! कि जूदर रहाँ कि अगने! किस्टाइब नहीं किस्टाइब नहीं है किस्टाइब नहीं कैसे बचेंगे इस विशार बंदर से ये तो बहुत ही ज्यादा ताकतवर है मैं इसके हाथ से छूड़ी नहीं पा रहा हूँ यहां ताकत का नहीं पुद्धी का प्रयोक करना होगा बलु भाया क्या सोचा है तुमने मैं जानता हूँ तुम्हें यहां बंदी बना के लाया गया है और मैं तुम्हें तुम्हारे घर पहुचाना चाहता हूँ कर दो दो अबलु टुम्हें पन्जे, झाहँ तुम्हें तुम्हें मैं पन्जे। क्यस्ता हूँ पलुट पलुट फेले पच़ेग्जे कर दोडन। कर दोड़ी करें दोडिशनी है कर दो और दो भी रहन। मने? मने कु खुशने किया? मैंने तो पसनी से एक स्दाकिन से आखरिटा है इसे इसके घर से निकालनी का हग किसी को नहीं है दुर्मुक चाचा विशाल बंदर है किसना मगर तुमने तो इसे भी शांत कर दिया हां किसना तुम सच मुछ कमाल करते हो वैसे दोस्त तुम्हारा घर है कहाँ पर अच्छा उत्री पहाडियों से आगे वाले जंगल में है तुम्हारा घर नंद जी आपका बेटा किसना तो किसी भी नामुमकिन चीज को मुमकिन बना सकता है अंधेरा बहुत हो गया है एक काम करो दोस्त आज तुम हमारे महमान बनका रहो कल सुबे हम तुम्हें छोड़ाएंगे बड़ा मसा आया क्यों न हम अपने इस दोस्त और बल्लू का खाने का मुकाबला रखे किसना और स्वर्न दानव किसना बना सकता है बल्लू भाया इतनी सारे बठाईया मेरा कमाल गुंदू हुआ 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 है यो चंपू बुंदू बास नहीं आएंगे अपनी शरारतों से हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है जब मैं बड़ी हो जाओंगी ना तब मुझे भी ऐसे ही कंगन चाहीए अच्छा बिटा निकाल इसमार तुमने कौन सा खिलोना बनाया है काव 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 अभी बताता हूँ तुझे अरे ये क्या कर रहे हो मेरे कहने क्यों निकाल रहे हो काव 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 मेरे कहने अरे ये क्या हो रहा है क्रिकाल मेरे खजाने को खाली करके ये क्या कहनों से खेल रहे हो ये दिखो मेरे पूरे खजाने में बस अब ये दो स्वर्न मुद्राएं बची हैं, सब कुछ खाली करवा चुके हो तुम अरे, अब मेरे कहने तो छोड़ दो मूर्त्रिकार आप चिंदा बहुत करते हैं महाराज ये देखे, मेरा नया आविश्कार, स्वर्न दान आओ स्वर्न दानव? जी महाराज, इस स्वर्न दानव की मदद से आनद नगरी का सारा सोना खीच के आपके खजाने में लागे रख दूगा फिर आपके खजाना तुबारा सोने से भर दूगा हम सोने से लाएंगे महाराज इस बार जाके तुमने कोई अच्छा काम किया है चलो जाओ, सोना लेके आजाओ जी महाराज घमालम घमालम जमातारम घमालम यह क्या होना है यह क्या होना है? मेरे सारे गहने कहा जा रहे है? तुमने कहां ओतार how to?" जामने और यह जाओ जो जाओ हाँ वर सु NOझा अरे वरे सु क्या सारी तैयारियां बड़ी ही खूब की है आपने भोला जी ये क्या हो रहा है बचाओं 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 वाह तृकाल वाह आज का दिन तो बहुत ही अच्छा है महराज आगे आगे देखिये होता है क्या अरे ये कैसा दाजो है हमारा नारा धन प्लेके गायव हो रहा है ये तो दीक दहारे लोट बजी हुई है किसना कमाल कर दिया अत्रिकाल कुछ अलग उपाय करना होगा इससे लड़ने के लिए यह चार करना हुई किुछ यह घ्सका हुआ यह होगा बढ glaub technical details! एार के फसकत की आर सक्सक्राइव रिएा भान् ठाएव चूख को अार शार कोश्रड़ को सान्ग definite उल कस उborg में भान्म हें जल कि एके थावार उवार हे अश्मन गया हुद। दो sound best आपका सपना तो फिर से तूट गया महाराज आपके होनहार तरिकाल ने आनद नगरी में सोने की बारिश्यो कर दी महाराज आप अपनी दोस्वर मुद्राएं पचाए रखियेगा काव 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 शाबाश किसना आज भेर से तुमने बहुत ही बहादुरी दिखाई है शुक्रिया किसना तुमने मेरे सारे गहने मुझे लोटा दिये हाँ किसना और मेरे भी वह किसना बहुत अच्छे शुक्रिया मा और ये लो तुम्हारे कंगन अब चलो चल के कुछ खाते हैं हाँ चलो अब चलो चो अच्छे खाते हैं जे लो अच्छे प्लिक टू खाते हैं हाँ प्हाँ अचाई जाने मेरे लुड़िया प्लिकों और ये लो तुम्हारे कोड़ी दिखाई झाल झाल